फाइनली आपके पास NSP OTR का जो गूगल प्ले स्टोर की ऐप पर उनका ऐप अवेलेबल हो चुका है। तो इसी ऐप के ज़रिए उन्होंने बता दिया है आप कैसे स्कॉलरशिप का फेस वेरिफिकेशन करेंगे। तो हम इस वीडियो में आपको पूरा फेस वेरिफिकेशन करके दिखाने वाले हैं, तो आपको इस वीडियो का एंड तक गाइस बने रहना है। और फेस वेरिफिकेशन करने के लिए जो रेफरेंस आईडी है उसका भी ज़रूरत पड़ेंगे, तो आप इस वीडियो को देखते रहो। मैं आपको लाइव यहाँ पर फेस वेरिफिकेशन करके दिखाने वाला हूँ। NSP OTR का फेस वेरिफिकेशन करने के लिए आपको NSP OTR का एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल की प्ले स्टोर की ऐप से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर गूगल की प्ले स्टोर के ऐप पर आ चुका हूँ। यहाँ पर आपको सर्च लिस्ट पर जाना है, ऊपर आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है NSP OTR। जैसे आप यहाँ पर NSP OTR लिख के सर्च कर डालेंगे, उसके बाद सर्च करने के बाद आपको ये वाला ऐप मिल जाएगा, NSP OTR का जो ऐप है वो मिल जाएगा। और इसी ऐप को आपको डाउनलोड मतलब इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आपको ये ऐप प्ले स्टोर पर नहीं मिलता है तो हमारा वीडियो का डिस्क्रिप्शन पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको इसकी ऐप को ओपन करना है। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे उसके बाद ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, मैं गाइस यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा डिटेल्स के साथ बताते जाऊंगा, आप इस वीडियो में बने रहिए। उसके बाद आपको इसी ऐप के अंदर आपका फेस वेरिफिकेशन करने के लिए आपको यहाँ पर e K Y C by face की जो ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही गाइस आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ई के वाई सी की जो face authentication वहां पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के यहाँ पर आ जाएगा। और उसके बाद गाइस आपके पास दो दिन पहले जो मैसेज आया था, ये रहा वो वाला दो दिन पहले मैसेज। यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर मिलता है, जैसे कि ये वाला हमारा जो रेफरेंस नंबर था, इसी रेफरेंस नंबर को आपको ऐसे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद जो रेफरेंस नंबर एसएमएस पर आया था उसी रेफरेंस नंबर को आपको यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है, लिंक है, आपके उसी रजिस्टर के मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा और उसी ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। ओटीपी छह डिजिट का होगा, आपको उसी ओटीपी को यहाँ पर डालना है। ओटीपी को यहाँ पर डालने के बाद ओटीपी आने में दो चार मिनट का समय लग सकता है, तो आपको यहाँ पर एक कैप्चर फील होगा, इसी कैप्चर को आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। सेम टू सेम कैप्चर को आपको यहाँ पर लिखना है। अगर कैप्चर नहीं आता है तो आपको इसी जगह पर एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कैप्चर आ जाएंगे। जैसे ही यहाँ पर कैप्चर आ जाए, इसी कैप्चर को आपको यहाँ पर फिल करना है। खाली बॉक्स के अंदर फिल करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट का एक बटन मिलेगा, इसी नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है।
उसके बाद प्रोसेसिंग के लिए थोड़ा सा घूमेगा। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर आएगा। यहाँ पर मैंने हमारा जो पर्सनल डिटेल्स है हमने यहाँ पर हाइड करके रखा है। यहाँ पर हमारा आधार कार्ड नंबर, हमारा नाम और हमारा डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो होते हैं यहाँ पर वो होते हैं, तो हमने इसको हाइड करके रखा है। पहले गाइस मैंने आपको बताया हमारा पर्सनल चीज़ है, मैं यहाँ पर आपके लिए शो नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। और सारे पर्सनल डिटेल्स दिखाने के बाद आपको यहाँ पर दिखाएगा process to for face authentication. इसका मतलब है आपका जो फेस वेरिफिकेशन अब तक नहीं हुआ है, इसीलिए ये वाला चीज आपको यहाँ पर दिखा रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर ही प्रोसीड का जो ऑप्शन मिलता है यहाँ पर आपको यहाँ पर ही क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। थोड़ा सा पर्सनल डिटेल्स ऊपर भी आते हैं तो हम इसको भी हाइड करके रखा है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर I agree का एक ऑप्शन मिलेगा। I agree के ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर जो ऐप हमने डाउनलोड किया था OTR का, उसी ऐप को आपको यहाँ पर परमिशन मांगा जाएगा मोबाइल की कैमरा का। इसका मतलब है आपका जो फेस वेरिफिकेशन होगा, आपका फेस को वो फोटो खींचने के लिए, एक इमेजेस के लिए आपको यहाँ पर एक फेस वेरिफिकेशन के आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा, अलाउ पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद थोड़ा सा घूमेगा, 2-4 सेकंड के अंदर आपकी जो फ्रंट कैमरा है, मोबाइल के जो सामने का कैमरा है वो ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपके फेस को अच्छी तरह से इमेजेस लिया जाएगा और आपकी जो फेस है थोड़ा सा दाहिने और बाएं के तरफ घुमाना पड़ेगा। मोबाइल की कैमरा ऑन होने से पहले कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आपसे परमिशन लिया जा रहा है, I am ready, मतलब यहाँ पर थोड़ी देर में कैमरा ऑन होने वाला। तो आपको यहाँ पर जो खाली मार्क दिख रहा है यहाँ पर एग्री करके आपको यहाँ पर प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देंगे उसके बाद आपके मोबाइल का कैमरा ऑन हो जाएगा। देख सकते हो गाइस, हमने I am agree पर क्लिक कर दिया। अभी आप प्रोसेस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ इस तरह से कैमरा यहाँ पर ऑन होगा। आपको कैमरा ऑन होने के बाद आपको आंखों के पत्ती को ऐसे हिलाना है और उसके बाद दाएं और बाएं इस तरह से घुमाना है। उसके बाद आपका फेस वेरिफिकेशन कंप्लीटली हो जाएगा। कुछ इस तरह से सक्सेसफुल दिखाएगा। उसके बाद इमेज कैप्चर सक्सेसफुल प्रोग्रेस का आपको एक ऐसा एसएमएस आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ऐसा एक पिक्चर, ऐसा एक इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद क्या होगा पूरा प्रोसेस दिखा रहा हूं, देखते रहिए। उसके बाद यहाँ पर गाइस हमारा कुछ पर्सनल डिटेल्स आते हैं तो हमने यहाँ पर हाइड करके रखा है, तो हमने इसको आपको दिखा नहीं सकते हैं। उसके बाद कॉम्प्लीटली आपका फेस वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो रहा है, मतलब हो चुका है, हो चुका है आपका कॉम्प्लीटली पूरा फेस वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो गई। उसके बाद क्या होगा, और उसके बाद गाइस आपको ई के वाई सी आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। ई के वाई सी को कंप्लीट करने के लिए क्या क्या होगा स्टेप बाय आपको मैं यहाँ पर बताते जा रहा हूँ। यहाँ पर अपना नाम वगैरह, आधार कार्ड का नंबर वगैरह, वहाँ पर डिटेल्स, पर्सनल डिटेल्स आते हैं, हमने इसको हाइड करके रखा है।
एक चीज आपको याद रखना है, आपका जो फेस ऑथेंटिकेशन है वो यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है, लेकिन आप तक आपको ई के वाई सी नहीं हुआ है, इसको आपको करना पड़ेगा। कैसे होगा मैं आपको यहाँ पर करके दिखाने वाला हूँ। उसके बाद आपके मोबाइल पर दो एसएमएस आएंगे, ठीक है। एक एसएमएस के अंदर आपकी पासवर्ड होगा और एक और मैसेज पर आपकी जो ओटीआर नंबर होगा। एक मैसेज पर आपकी पासवर्ड आएंगे और दूसरे मैसेज पर आपके पास दूसरा एक ओटीआर नंबर वगैरह आएंगे। ओटीआर का जो नंबर है वो है guys one time registration number और दूसरे मैसेज पर आएंगे पासवर्ड, ठीक है। एक, एक मैसेज पर आएंगे one time registration number OTR वाला और दूसरे पर आएंगे पासवर्ड। पासवर्ड वाला जो मैसेज है कुछ इस तरह सा होगा। मैं यहाँ पर थोड़ा सा हाइड करके रखा हूँ क्योंकि यहाँ पर हमारा पासवर्ड है, ठीक है, इसीलिए आपको इस तरह का एक और मैसेज मिल जाएगा पासवर्ड वाला। उसके बाद पूरी तरह से बैक करने के बाद आपको फिर से ऐप के अंदर आ जाना है। जो ऐप हमने पहले ही डाउनलोड करके रखे थे उसी ऐप को आने के बाद आपको यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इसी रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाई देगा, दिखाई देगा, ठीक है गाइस। उसके बाद आपको सबसे नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको दो खाली बॉक्स मिलेगा, इसी बॉक्स को टिक मार्क कर देना है। देने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इसी नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर देना है। मोबाइल नंबर देने के बाद आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक कैप्चर आएंगे, कैप्चर अगर नहीं आता आपको यहाँ पर घुमाकर कैप्चर लाएंगे, उसी कैप्चर को आपको यहाँ पर फिल करना है। कैप्चर को यहाँ पर फिल करने के बाद आपको नीचे एक नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसी नेक्स्ट का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है कैप्चर फिल करने के बाद। फिर से इस चीज को दोहरा रहा हूँ, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर देंगे, सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर के कैप्चर आएंगे, कैप्चर यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। पहले गाइस यहाँ पर नेक्स्ट आया था लेकिन अभी यहाँ पर नेक्स्ट नहीं आया है, तो आपको यहाँ पर वेरीफाई आएगा, ठीक है, आपको यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करना है। उसके बाद शायद आपके से आधार नंबर मांग सकता है, बहुत सारे लोगों से आधार नंबर नहीं मांग रहा है, ठीक है। आपको ऊपर वेरीफाई में क्लिक करने के बाद भी आपसे आधार नंबर मांगेगा। अगर आधार नंबर मांगता है, आधार नंबर डाल के आपको सेंड ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के फिर से आपको यहाँ पर वेरीफाई पर एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस, उसके बाद आपके सामने यहाँ पर ई के वाई सी का एक ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पर मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ। ई के वाई सी का जो पेज है आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। मैं इसको यहाँ पर हाइड करके रखा है, यहाँ पर सारे हमारा पर्सनल डिटेल्स वगैरह है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको पूरी तरह से हाइड करके रखा है। तो इस तरह से इंटरफेस आएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, ई के वाई सी का कुछ इस तरह से पेज आएंगे, आपको यहाँ पर ओके करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना माँ का नाम, उसके बाद आपका अपना जो बाबा का नाम है यहाँ पर डालना है, ईमेल आईडी यहाँ पर डालना है, जो एक कैप्चर मिलेगा कैप्चर आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद गाइस आपको उसके बाद नीचे आपको एक फिनिश का एक ऑप्शन मिलेगा, फिनिश का ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरह का एक पेज यहाँ पर आएंगे और इस पेज पर लिखा होगा user Aadhaar registration with preference, Aadhaar ID, E E I D और रेफरेंस OTR नंबर आपको यहाँ पर ओके कर देना है बस। उसके बाद आपको सब कुछ बैक करके फिर से ऐप पर आ जाना है पहले जैसा। फिर से ऐप पर आने के बाद सब कुछ बैक करके ऐप की पहली पेज पर आ जाना है। पहली पेज पर आने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करना है। सबका जो फाइनल पेज है आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरह सा इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आपको बोला जाएगा enter OTR one time registration number. आपको जो मैसेज पर एक मिला है थोड़ी देर पहले वाला जो मैसेज, उसी मैसेज पर एक वन टाइम OTR नंबर है, उस नंबर को डालना है। और जो पासवर्ड आपको मिला था मैसेज के द्वारा उसी पासवर्ड को आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद कुछ इस तरह से एक कैप्चर मिलेगा, कैप्चर को आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर गाइस आप जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ इस तरह सा एक पेज ओपन होगा, ठीक है। जैसे ही उसके बाद ऐसा ही पेज आ जाए उसके बाद आपका एक कंफर्म पासवर्ड आपको यहाँ पर देना है। जो पासवर्ड आपका मैसेज के द्वारा आए थे उसी पासवर्ड को आपको यहाँ पर देना है। उस पासवर्ड को देने के बाद आपकी खुद से एक और पासवर्ड आप बना लेंगे, ठीक है। और उसी पासवर्ड आपको यहाँ पर देना है। जो पासवर्ड आप यहाँ पर देंगे सेम टू सेम पासवर्ड आपको यहाँ पर देना है। देने के बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चर मिलेगा, कैप्चर को आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक सबमिट का बटन मिलेगा, आपको इसी सबमिट का बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कॉम्प्लीटली सक्सेसफुली हो जाएगा। और उसके बाद आप अगर ओबीसी है तो आपको आपके बैंक अकाउंट में एक हज़ार रुपये आ जाएंगे कुछ दिनों बाद। अगर आप एससी या एसटी है तो आपको डेढ़ हज़ार रुपये मिल जाएंगे जो स्कॉलरशिप का पैसा है। तो गाइस हमारा इस वीडियो में इतना ही था। तो हमने मोबाइल के जरिए आपको करके दिखाया। आपको अगर अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह का वीडियो भविष्य में पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।